नियमित वीडियो पाने के लिए हमारा चैनल सब्स्राइब करना ना भूले फोन पर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाए हेलो फ्रेंट्स आईए जानते है क्यों विराट कोली की मैच फी से 25% काटा गया विराट कोली को ICC Code of Conduct ब्रीच करने तहट 25% of मैच फी फाइन किया गया है विराट से दूसरे टेस्स के तीसरे दिन में यह हुआ जो ब्रीच आर्टिकल 2.1.1 है जो Spirit of the Game पर है आर्टिकल 2.1.1 कहता है कि Players and Players Support Personal जो छोटे से छोटे Code of Conduct पे ध्यान देता है प्लेएर को अपने और अपोनेंट प्लेएर के तरव वेल बिहेवड रहना चाहिए और अमपायर से ज़्यादा बहस नहीं करना चाहिए अगर कोई प्लेएर ICC Code of Conduct लेवल 1 को ब्रीच करता है तो उसे 50% तक मैच की फाइन हो सकता है विराट कोली ओन फिल्ड अमपायर से कॉंस्टेंटले बहस कर रहे थे इसलिए हुने 25% आफ मैच फी भरना पड़ा इसके पहले इंडियन कप्तान सौरफ गंगुली ने भी ICC Code of Conduct ब्रीच किया था गंगुली को 30% आफ मैच फीज भरना पड़ा वो मैच भी सौरफ अफरिका के खिलाप ही था गंगुली ने ICC Code of Conduct 1.3 को ब्रीच किया था जो अमपायर के एक डिसेजन पे रियाक्ट करना और अमपायर्स को बाते सुनाना होता है तो फ्रंस आपके हिसाब से एक कप्तान को अग्रेसिव होना चाहिए विराट की तरह या कूल रहना चाहिए धोनी की तरह कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बोले